वीमेंस प्रीमियर लीग के 2024 सीजन के दूसरे मैच में स्मृति मांधना की कप्तानी वाली रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने यूपी वॉरियर्स को रोमांचक मैच में दो रन से हराया। आरसीबी के लिए एस मेघना ने तिरपन तो ऋचा घोष ने बासठ रनों की पारी खेली, जिससे उसने यूपी को एक सौ अट्ठावन रनों का चेज दिया। इसके जवाब में यूपी की तरफ से ग्रेस हारिस अड़तीस और श्वेता सहरावत इकतीस ने अहम पारी खेली, लेकिन अंत में जब मैच एक गेंद और पांच रन के रोमांचक मोड़ पर पहुंचा तो दीप्ति शर्मा छक्का नहीं लगा सकी और उनकी टीम को दो रन से हार का सामना करना पड़ा। वहीं आरसीबी के लिए शोभना आशा ने पांच विकेट चटकाए। अपने घरेलू बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी मैदान पर बल्लेबाजी करने आई आरसीबी की महिला टीम की शुरुआत सही नहीं रही और उसकी कप्तान स्मृति मांधना तेरह व सोफी डिवाइन एक रन जल्दी चलती बनी, लेकिन 36 रन पर दो विकेट गिरने के बाद एस मेघना ने मोर्चा संभाला और 44 गेंदों में सात चौके व एक छक्के से तिरपन रनों की पारी खेल डाली। उनके अलावा ऋचा घोष ने भी बल्ले से जलवा दिखाया और सैंतीस गेंदों में 12 चौके से बासठ रनों की पारी खेल डाली, जिससे आरसीबी की महिला टीम ने पहले खेलते हुए 20 ओवरों में छह विकेट पर एक सौ सत्तावन रन का टोटल बनाया। यूपी वॉरियर्स के लिए सबसे अधिक दो विकेट राजेश्वरी गायकवाड़ ने चटकाए।